आज हम बनाएंगे लजीज चिकन ब्रियानी सबसे पहले मैंने यह भगोना लिया है आप चाहे तो कोई और भी बरतन यूज कर सकते हैं इसमें आराम से बन जाता है अब इसमें डालेंगे सबसे पहले तेल कॉंटिटी सारी आपको स्क्रीन पर दिख जाएंगी अब इसको अच्छे से गरम करेंगे तेल अच्छे से गरम हो चुका है इसमें डालेंगे यह लॉंग और डालेंगे इसमें काली मिच अब सीधा इसमें डालेंगे यह प्याज जो मैंने स्लाइस में काटी थी इसको तब तक fry करेंगे जब तक यह गोल्डन कलर की ना हो जाए प्यास बढ़िया से फ्राई हो चुकी है इसका कलर चेंज हो गया है इसको जादा फ्राई नहीं करेंगे अब डालेंगे इसमें चिकन चिकन को भी हलका सा तल लेंगी चिकन अच्छे से प्राई हो चुका है अब इसमें डालेंगे यह बड़े टुकड़ों में कटी ही हरी मिर्च और डालेंगे साथ में इसमें लेंसन अद्रक का पेस्ट अच्छे से मिक्स करेंगे इसको अच्छे से चलाते हुए भूंज लेंगे अब इसमें एड़ करेंगे नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग चला लेंगे अच्छे से जब तक यह अच्छे से भूंजेगा जब तक हम मसाली प्रिपेर करेंगे इसको ऐसी स्लो आच पर बुझने देंगे एक फ्राइपन लिया है मैंने उसमें डाली है काली मिर्च और यह डाली है सावो धनिया शाह जीरा लॉंग बड़ी लाइची और डाला है एक स्टार फूल एक छोटी लाइची डाली है एक तेज पत्ता डाला है और यह थोड़ी सी डाले है थोड़ी सी जावित्त्री इन अब को अच्छे से ड्राय रोस्ट करेंगे मसाले अच्छे से ड्राय रोस्ट हो चुके है अब इसमें डालेंगे यहरी मिर्चा और डालेंगे इसमें हरी दनिया सबको अच्छे से पीस लेंगे जो हमने मसाले ड्राइ रोस्ट करें थी उसका मैंने थोड़ा सा पाई डाल के पेस्ट बना लिया इसी में एड़ कर देंगे मसाल अच्छे से भूझ चुका है अब इसमें डालेंगे थोड़ा सा दही इसको भी भूझ लेंगे अलका सा अब इसमें डालेंगे टमाटर की प्यूरी इसको भी भूझ लेंगे इन सबकों में तेज आज पर भूझ ना है अकनी हमारी बिल्कुल रेडी है अच्छे से भूझ चुकी है अब इसको स्लो करेंगे इसकी फ्लेम और इसमें डालेंगे 90 परसेंट कुक्ड राइस चावल डालने के बाद अब इसमें डालेंगे दूध थोड़ा समया दूध डाला है अब इसके उपर से हम कलर डालेंगे मैंने रेड कलर डाला है अब डाला है मैंने ग्रीन इसको भी हलका सा मिक्स कर देंगे जिसमें ये सारे चावलों में अच्छे से हो जाए बस अब इसको ढग देंगे और इसको अच्छे से भा पाने तक बिल्कुल स्लो फ्लेम पे पका लेंगे दम लगाना है हमें बिल्कुल स्लो फ्लेम पे दम लगा लेंगे बियानी बनके हमारी बिल्कुल रेडी है